क्या चल रहा था? रणथम्भौर के चौहान चल रहे थे, रणथम्भौर के चौहान, ठीक है। थोड़ा सा डिटेल ही हुआ है, दुर्ग के बारे में बताया था, रणथम्भौर दुर्ग, ये रणथम्भौर दुर्ग की कुंजी जाहिन दुर्ग, ये तो रणथम्भौर की दुर्ग कुंजी जाहिन दुर्ग है, और एक सिवाना दुर्ग की जालोर दुर्ग की कुंजी क्या है? सिवाना दुर्ग है। चित्तौड़ का छोटका भाई बोला जाता है इसको। मंदिर मुंदिर बता दिया था ना मैं, इसके अंदर क्या है क्या नहीं है। सती वैशाखी के बारे में हमने बात की थी। अब देखो हम बात करते हैं, सबसे पहले शासक पड़ा था गोविंद राज, जिसने क्या की थी? रणथम्भौर में चौहानों की शाखा स्थापित की थी। चौहानों का आदि पुरुष कहा जाता है। कब की थी? ग्यारह सौ चौरानवे में की थी। उसके बाद में हमने वाग्भट पढ़ा था। वाग्भट के समय रजिया सुल्तान जो गुंडों में फंस गई, उसने आक्रमण किया था। उसके बाद हमने हमीर के पिता जैत्र सिंह के बारे में, जय सिंह या जय सिंह के बारे में हमने थोड़ा सा जिक्र किया, जो जीवित रहते अपना शासनकाल किसको सौंप दिया था? हमीर देव चौहान को सौंप दिया था। अब देखो बड़ा ही शक्तिशाली शासक आएगा कौन? हमीर देव चौहान। हमीर देव चौहान, हमीर देव चौहान बहुत प्रसिद्धि हासिल की इसने। हमीर देव चौहान ने लगभग क्षेत्र को जीत लिया था, इसने लगभग क्षेत्र को जीत लिया था इसने। जाहिन दुर्ग यहां बनेगा कौन? हमीर देव चौहान, ठीक है। ये देखो बहुत प्रसिद्धि हासिल की इसने, लगभग क्षेत्र को इसको जीत लिया था इसने। चारों ओर इसकी हाहाकार होने लगी थी। इसने मेवाड़ के समर सिंह को भी हराया था, यहाँ मेवाड़ के समर सिंह को भी हराया और कोटा तक इसने अधिकार कर लिया था। मांडलगढ़ से इसने क्या किया था? टैक्स वसूला था। और इसने अपने जीवन में सत्रह युद्ध किए थे, जिसमें से विजय इसने कितने रहे? सोलह इन्होंने विजय किए थे। सत्रह युद्धों में से कितने विजय रहे? ये सोलह विजय रहे, ठीक है। लेकिन हम बात करें इतिहास में क्यों फेमस है ये, हमारे एक श्लोक आता है, कौन सा? अतिथि देवो भव। कौन सा श्लोक है? अतिथि देवो भव। इसका मतलब इसके लिए, इस श्लोक के लिए इस हमीर देव चौहान ने अपने प्राण दे दिए, शरणागत रक्षा की थी, हट के लिए ये क्या थे? प्रसिद्ध थे। अब देखो जानकारी कहाँ से मिलती है कि हमीर देव चौहान ऐसा शासक था, ऐसा नहीं था, क्या बातें थी इसकी। तो एक तो आता है इसका हमीर महाकाव्य से जानकारी मिलती है, ठीक है। हमीर महाकाव्य किसने लिखा था? नयन चंद्र सूर्य ने लिखा था, ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो हमीर हट की हम बात करें तो हमीर हट लिखा था चंद्रशेखर ने, चंद्रशेखर, ठीक है। चंद्रशेखर, हमीर हट चंद्रशेखर ने लिखा था, उससे जानकारी मिलती है हमीर महाकाव्य की। हमीर महा-, महाकाव्य का रचनाकार कौन है? नयनचंद्र सूरी है। और हमीर रासो की हम बात करें, हमीर रासो, ये तीन ग्रंथ है, ये तो आपको याद करने ही पड़ेंगे। सारंगधर ने लिखा था या जोधराज में नाम आता है, ठीक है। ये तीनों ग्रंथ हमको याद करने पड़ेंगे अगर हमको हमीर की जानकारी प्राप्त करनी है। तो एक दोहा आता है, ठीक है, एक उक्ति आती है, एक पंक्ति आती है, बड़ी फेमस है, जो Rajasthan Police 2011 में पूछी गई थी। सिंह सवन सतपुरुष वचन, सिंह सवन सतपुरुष वचन कदलन फलन एक बार, ठीक है, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े ना दूजी बार। क्या मतलब होता है? सिंह, सिंह सवन सतपुरुष वचन कदलन फलत एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े ना दूजी बार। मतलब क्या होता है इसका? सिंह, सिंह का मतलब शेर, सेवन का मतलब टाबर, यानी शेर एक बार ही टाबर, अ, बच्चे को जन्म देता है, उसके बाद कहते हैं कि ऑपरेशन करा ले, ठीक है, क्योंकि फिगर फागर खराब हुए, ठीक है। सतपुरुष वचन यानी बड़ा आदमी एक बार ही बोलता है, ठीक है, बोलते बोले तो बोले, कई फर्क पड़े, ठीक है। कदलन फलत यानी केले का फल एक बार ही लगता है, उसके बाद उसको काट के दूसरा पेड़ लगाना पड़ता है। तिरिया तेल, वो कौन सा तेल है? तिरिया तेल कौन सी दुकान पर मिले तिरिया तेल? तिरिया तेल, तिरिया तेल का मतलब क्या हुआ? लुगाई। तिरिया का मतलब क्या होता है? लुगाई। यानी स्त्री के एक बार ही तेल चढ़ता है, एक बार ही शादी होती है। थे सोचो कि हमारे पड़ोसन ने तीन चार बार कर ली ना, एक बार ही तेल चढ़ता है। यानी ऐसा माना जाता है कि राजपूत महिला के एक बार ही तेल चढ़ता था, बाकी तो क्या है, तीन बार करो चार बार करो, वो आपके हिसाब से। मतलब क्या हो गया? सी ए, सी का मतलब शेर, सेवन का मतलब टाबर, यानी शेरनी एक बार ही बच्चे को जन्म देती है, बाद में ऑपरेशन करा लेवे। सतपुरुष वचन, सतपुरुष वचन का मतलब आए एक बड़ा आदमी एक बार ही बोलता है, दोबारा नहीं बोल, बोलता है, बोलते तो बोलिए, कौन ध्यान देना आपने, ठीक है। सतपुरुष वचन एक बार बोलता है, ठीक है। कदलन फलत, केला एक बार जो पेड़ होता है वो एक बार फल देता है, उसके बाद काटने के बाद दोबारा उगाया जाता है। तिरिया तेल यानी लुगाई के एक बार ही तेल चढ़े, ठीक है। बाद में बात करें तिरिया तेल, हमीर हट चढ़े ना दूजी बार, हमीर ने ठान लिया तो ठान लिया, ठीक है।
और ऐसी कौन सी जिद पकड़ी थी, ऐसी कौन सी ठाना था जो इसकी प्रसिद्धि फैल गई थी इतनी, ठीक है, वो हम देखेंगे। तो देखो कहानी आती है हमीर की दो या तीन, एक तो हमीर हट के हिसाब से पढ़ेंगे और एक हमीर महाकाव्य के हिसाब से पढ़ेंगे। हमीर के समय दिल्ली के शासक थे जलालुद्दीन खिलजी। कौन थे दिल्ली का शासक? जलालुद्दीन खिलजी। कहाँ के थे? दिल्ली के। और हमीर का शासनकाल आता है बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक ईस्वी, ठीक है। दिल्ली का शासक जलालुद्दीन खिलजी है और हमीर का शासनकाल बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक ईस्वी। जलालुद्दीन ने आक्रमण किया था किस पर? हमीर देव चौहान पर। कब किया था? बारह सौ इक्यानवे बारानवे, बारह सौ इक्यानवे और बारानवे में किस पर किया आक्रमण? हमीर देव चौहान पर किया था जलालुद्दीन खिलजी ने। सबसे पहले कौन सा दुर्ग जीतना पड़ेगा? यह दुर्ग। यह दुर्ग जीत लिया और बताते हैं कि इस दुर्ग जीतने में किसकी हत्या हो गई, कौन मारा गया? गुरदास सैनी मारा गया। गुरदास सैनी नाम का व्यक्ति मारा गया। इस दुर्ग को जीत लिया और इस दुर्ग की क्या कर ली जलालुद्दीन खिलजी ने? घेराबंदी कर ली थी, ठीक है। आगे बढ़ा और रणथम्भौर दुर्ग को घेर लिया। लंबी घेराबंदी चली इस दुर्ग की। इस दुर्ग को जलालुद्दीन जीत नहीं पाया, जीत नहीं पाया और वापस भी जाना जरूरी है तो दुर्ग में ही कहीं ना कहीं कमी निकाल दो, यानी आपको कोई चीज़ ना मिले तो उस चीज़ में ही कमी निकाल दो, यानी कोई छोरी ना मिले ना तो बिन भी में कमी निकाल दो कि यार छोके कोने कहीं भी कर टाल देना बिन, ठीक है, कि मैं तो बिन बडोड़ी बहन ने देखो बिन देखो ही कोने, ठीक है, यहाँ कर टाल देना। तो ओके करियो नहीं, वापस भी जाना जरूरी, तो दुर्ग में ही कमी निकाल दी, दुर्ग में कमी निकाल दी और कार कि चालो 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 कि उठाओ गयो डेरा उठाओ गयो। जरा एक एक सेनापति हो क्यों क्यों महाराज के हो दुर्ग जीतनो कोनी के, जरा क्यों ऐसा दस दुर्ग भी मैं एक मुसलमान के बाल के बराबर ही कौन समझू। यानी किसने कहा था ऐसा? ऐसा कहा था जलालुद्दीन खिलजी ने कि ऐसे दस दुर्गों को मैं एक मुसलमान के बाल के बराबर महत्व नहीं देता हूं। ये कमेंट ध्यान रखना, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। यानी आपसे पूछ ले कि ऐसे दस दुर्ग मैं मुसलमान के एक बाल के बराबर भी नहीं समझता, ये कमेंट किसने दिया था? तो जलालुद्दीन खिलजी ने दिया था। कौन से दुर्ग के बारे में? रणथम्भौर दुर्ग के बारे में, ठीक है। अब जलालुद्दीन को भतीजा यहां का बनेगा शासक, भतीजो कह दियो, दामाद कह दियो, ठीक है। कहाँ का शासक बनेगा? दिल्ली का। कौन है? अलाउद्दीन खिलजी।
अलाउद्दीन खिलजी, ओहो हो, बड़ो खतरनाक आदमी है, कदी मिल मत जाइए हूँ। शानदार आदमी है, बढ़िया आदमी है, खतरनाक आदमी है, ठीक है। अलाउद्दीन तो खतरनाक आदमी है जो को कह गिरो नहीं। बाजार व्यवस्था में क्या क्या था इन्होंने कि अगर कोई कम तोले ना तो इनको हाथ काट लियो, यानी जितना मतलब आधा किलो कम तोले तो उसका आधा किलो का मांस काट लो, ठीक है। खैर छोड़ो, ये तो इंडिया जीके की बातें हैं, वहाँ आगे करेंगे। इसने घोड़ों की दागना दाग प्रथा शुरू की थी। घोड़ों को दागना मतलब घोड़ा का ठप्पा लगाना। पहले क्या करता राजा महाराजा, जी हाँ नागौर वाले शासक ने बुलाया जोधपुर, तो नागौर वाला शासक क्या करतो सारली रियासत और या ठिकाने घोड़ा मांग ले जातो, कहतो महाराज मेरे कने तो अत्ता घोड़ा है अत्ता सैनिक है। एर भी रियासत वाले सार लेनी और बुलाता पास वाले नहीं, कहता तू आ, तो वो और घोड़ा ये मांग ले जातो के थाना दे रे थोड़ा गिना रहना है। तो इसने क्या किया था, ठप्पा लगाना शुरू कर दिया था कि एक ही घोड़ा एक ही बार गिना जाएगा, नहीं तो युद्ध के समय गिनती के समय तो होते दुगुण तिगुण, लेकिन युद्ध के समय एक जगह होते और कम दिखाई देते। इसलिए इसने क्या किया, ठप्पा लगाना शुरू कर दिया और सैनिकों का हुलिया रखना शुरू कर दिया। हुलिया मतलब चेहरे पर कोई ना कोई निशान रखना, वैसे कोई रखना शुरू कर दिया था, ठीक है, क्योंकि पहले फोटो फाटो तो होती को नहीं। और राजस्थान में इतना खतरनाक आदमी है, पहला साका इसकी वजह से हुआ था, दूसरा साका भी इसकी वजह से हुआ था, और तीसरा साका भी इसकी वजह से, और चौथा साका भी इसकी वजह से होगा। किसकी किसकी वजह से? अलाउद्दीन खिलजी की वजह से। हमीर देव चौहान पर अलाउद्दीन आक्रमण करेगा। क्यों करेगा? कई कारण है। एक नंबर एक कारण, इसका चाचा हार कर गया है। कौन? जलालुद्दीन खिलजी। किसका चाचा? अलाउद्दीन खिलजी का चाचा जलालुद्दीन हार कर गया है, क्योंकि रणथम्भौर दुर्ग को जीत नहीं पाया था, सिर्फ जाहिन दुर्ग पर इसने कब्जा किया था और गुरदास सैनी मारा गया था, ठीक है। दूसरा कारण, रणथम्भौर दुर्ग कहाँ है? दिल्ली के पास में, तो जीतना भी जरूरी है। तीसरा कारण, साम्राज्य विस्तार, ठीक है। तीन तीन कारण आते हैं। देखो <clears throat> कोई तो बहाना चाहिए युद्ध करने के लिए, दो बहाने आते हैं, दो बहाने आते हैं। एक तो आते हैं हमीर महाकाव्य के अनुसार और एक आते हैं हमीर हट के अनुसार। हमीर हट का एक तो चंद्रशेखर लिखियो जको पढ़ांगा और एक नयनचंद्र सूर्य लिखियो भी, भी के आधार पर आप पढ़ांगा। हमीर महाकाव्य के आधार पर देखेंगे एक तो एक हमीर हट के आधार पर हमें ये देखेंगे कि क्या बहाना बनाया था।
अलाउद्दीन की सेना क्या है, एक बार गुजरात जा रही थी, गुजरात का इधर से गुजरात, और यहाँ से क्या है ये लूटपाट के मंदिर वगैरह तोड़ के और सब कुछ ख़त्म करके ये आ रहे थे, ठीक है। वापस आते समय जालौर के नज़दीक विवाद हुआ। कहाँ? यहाँ जालौर के नज़दीक विवाद हुआ, जिसमें विवाद में कौन थे, एक तरफ तो थे, और विवाद हुआ क्यों था, विवाद हुआ था धन के बंटवारे के लिए। क्यों बेचारा कमार ले रहा है, इन वास्ते क्या करा, बंटवारो करा। तो एक तरफ थे उलुग खां और नुसरत खां। एक खेमा किसका था, उलुग खां और नुसरत खां। इनका नाम याद रखना भाई, आगे काम आएगा अभी। नुसरत खां। और एक तरफ कौन हो, ओ बायड़ो मोहम्मद शाह। ओ मोहम्मद शाह के करियो नहीं, एक खेमा तो ये हो गया और दूसरा ये हो गया। दो ग्रुप थे, एक उलुग खां और नुसरत खां का और एक मोहम्मद शाह का। मोहम्मद शाह के करियो नहीं, जालोर उस सारो धन इकट्ठो करके और किसकी शरण में आ गया, हमीरदेव चौहान के पास आ गया कि मैं तो धन ले रही हूँ, ठीक है। और हमीरदेव चौहान ने इसको क्या कर दिया, शरण दे दी। किसको, मोहम्मद शाह को। ये तो बात आती है हमीर महाकाव्य के अनुसार, ठीक है। अब देखो हम पढ़ेंगे हमीर हट के अनुसार। एक अलाउद्दीन की घराली को नाम हो चिमना। ओहो हो हो, चिमना चिमना चिमना। और ओए मोहम्मद शाह, नाम याद रखना, ये मोहम्मद शाह बड़ो खतरनाक आदमी है। मोहम्मद शाह बड़ो ही शानदार आदमी रहा, क्या बताऊं तने। अलाउद्दीन एक दिन क्या कर रहा था, सो रहा था अपने कमरे में, रेस्ट कर रहा हो मस्त, ठीक है। और भी टाइम के हुए नहीं, ओला गिरा, ओला गिरने लग गया, यानी बारिश वगैरह शुरू हो गई, ठीक है, बर्फबारी भी होने लग गई, ठीक है। और क्या कियो, चिमना, ओ चिमना, अरे बा कामड़ जला रहे, लेकिन कामड़ जलाई को नहीं। भी टाइम तो आई क्या बंदी ही। बाद में अलाउद्दीन खिलजी क्या करियो नहीं, आई क्या खोल के देखियो, आई क्या खोल के देखियो तो बेड तो खाली। के क्यों रे कन्ने गई, कन्ने गई जरा बिन सोध्यो, किन्ने चिमनान, चिमनान सोधी, चिमनान ढूंढने गयो अलाउद्दीन खिलजी, ढूंढने ढूंढे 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 दुर्ग में घूम रही है। आ बैठी अठे मोहम्मद शाह के गेल। ओ हो हो, कमरे में, कमरे में आवाज़ आई, अंगड़ाइयाँ लेती हूँ मैं जब जोर जोर से, ऊह आह की आवाज़ आती है जोर जोर से। किसके कमरे से आ रही थी? मोहम्मद शाह के कमरे से आवाज़ें आ रही थी। इसने सोचा कि अभी तो जान दो, सुबह इससे बात करूँगा। चिमनान बुलाई, समझाई, मोहम्मद शाह ने बुलाई समझायो। चिमनान क्यों यार देख, मैं दिल्ली का सुल्तान और वो सेनापति, तू कट बराबरी करे, अगर बराबरी का होता तो मैं तेरे को माफ़ भी कर देता, ये तो सेनापति और ये मैं सुल्तान, क्या मामलो सेट हुई, लेकिन कौन बैठो, ठीक है। और मोहम्मद शाह को भी समझाया कि यार मेरे एक ही चिमनी भी कोई चांदनो और इन्हीं तू ले गयो जना मैं क्या करूं। तो मोहम्मद शाह बतावे कि मोहम्मद शाह बटू अलाउद्दीन ने गाली गलौज करके, ठीक है, जरूरत कोने बिया कोने कुछ भी बोल के, और किसके पास आ गया था? हमीर देव चौहान के पास आ गया था, ठीक है। रणथम्भौर आ गया था। कौन? गाली गलौज करके मोहम्मद शाह किसके पास आ गया था? हमीर देव चौहान के पास आ गया था। पीछे से अलाउद्दीन खिलजी ने मैसेज करियो कि यार मोहम्मद शाह आयो तेरे कन हमीर दे भी निखाल यार बटू मेरे कन वापस भेज, वो मार ली लुगाई ने छेड़ायो है, ठीक है। लेकिन हमीर ने नहीं भेजा वापस। तो अलाउद्दीन खिलजी ने सैनिक भेजे, दो तीन बार अभियान किए। किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। पहले भेजे उलुग खां और नुसरत खां। किसको भेजे थे पहले? वही आदमी रहेंगे, उलुग खां और नुसरत खां। मैंने बताया ना ये दो बड़े काम के आदमी हैं, बार बार आएंगे ये। पहले भेजा किसको? उलुग खां और नुसरत खां को। आए बनास नदी के किनारे कहाँ पड़ाव डाला? कहाँ डाला पड़ाव? बनास नदी के किनारे पड़ाव डाला। किसने डाला? उलुग खां और नुसरत खां ने पड़ाव डाल दिया, उलुग खां और नुसरत खां ने। हमीर क्या करा था उस समय बताते हैं कि यज्ञ करा था। कौन सा? कोटीयजन यज्ञ। कौन सा करा था? कोटीयजन यज्ञ करा था। ये अश्वमेध की तरह ही होता है, अश्वमेध की तरह होता है। और पंडित बताते हैं विश्व रूप थे। कौन थे पंडित? कौन थे? विश्व रूप थे इस यज्ञ के, ये बात बताते हैं। तो हमीर सिंह खुद नहीं जाएगा क्योंकि ये तो कहाँ लगा हुआ है? यज्ञ में लगा हुआ है। और ये किसको भेजेगा? दो सेनापतियों को भेजेगा। और दो सेनापति भेजे जिनका नाम आता है, एक तो धर्म सिंह और एक भीम सिंह। किसने भेजे थे? हमीर देव चौहान। उधर से कौन आएंगे? उलुग खां आएंगे और एक कौन आएगा? नुसरत खां आएगा। भीम सिंह और धर्म सिंह के नेतृत्व में किसने सेना भेजी? हमीर देव चौहान ने भेजी थी। और खुद तो कहाँ लगा हुआ था? एक यज्ञ में लगा हुआ था, कोटीयजन यज्ञ में। युद्ध तो हमीर देव जीत गया। और युद्ध हुआ कहाँ था? हिंदू आट घाटी। हिंदू, हिंदू आट घाटी, हिंदू आट घाटी कहाँ पर है ये? बनास नदी के किनारे। यहाँ पर युद्ध हुआ और जीत गए। कौन जीता? हमीर देव चौहान। अब धर्म सिंह और भीम सिंह वापस आ रहे थे, ठीक है। अचानक किसी सेना ने इन पर आक्रमण कर दिया। किस पर?
हमीरदेव चौहान की सेना पर, और इसमें कौन मारा गया? भीम सिंह मारा गया। कौन मारा गया? भीम सिंह मारा गया था। वापस सेना आ रही थी और अचानक सेना ने आक्रमण कर दिया, भीम सिंह मारा गया। लेकिन इसकी जवाबदारी किसको, जिम्मेदारी किसको माना? धर्म सिंह को माना। किसको? धर्म सिंह को माना। और धर्म सिंह को सेनापति से हटा दिया किसने? हमीरदेव चौहान ने, कि इसमें तेरा कोई हाथ है, तूने धोखा किया और ऐसा करके इसको हटा दिया गया। और ऐसा करने से हमीर के क्या हो गई, अंदर की जो व्यवस्था थी, जो प्रशासनिक व्यवस्था थी, वो खराब हो गई। किसकी? हमीर की। कभी किसी को हटा रहा है, कभी किसी को लगा रहा है, तो क्या होता है, प्रशासनिक जो है वो व्यवस्था खराब हो जाती है। ऐसा करने से हमीर की व्यवस्था खराब हो गई। और जिसका फायदा कौन उठाएगा? अलाउद्दीन खिलजी उठाएगा। कौन उठाएगा? अलाउद्दीन खिलजी उठाएगा। दोबारा सेना भेजी अलाउद्दीन ने, ठीक है, हार कर वापस आ गई, वाप-, हार कर वापस चली गई, कोई फायदा नहीं हुआ। तीसरी बार फिर से सेना भेजी, किसने? अलाउद्दीन ने। आदमी वही रहेंगे, उलूग खां और नुसरत खां। जाहिन दुर्ग को इन्होंने जीत लिया था, जाहिन दुर्ग को इन्होंने जीत लिया था, ठीक है। घेराबंदी चल रही है, रणथंभौर दुर्ग की घेराबंदी करनी शुरू कर दी इन्होंने जाहिन दुर्ग को जीतने के बाद। इस घेराबंदी के समय ऐसा मानते हैं कि नुसरत खां की क्या हो गई, मौत हो गई। ओलियोसा इधर वो एक आदमी खत्म, अब रहा उलूग खां। इधर से भीम सिंह खत्म हो गया, उधर से नुसरत खां खत्म हो गया। फर्स्ट ग्रेड में क्वेश्चन आया था कि रणथंभौर दुर्ग की घेराबंदी के समय अलाउद्दीन का सेनापति कौन सा मारा गया था, उलूग खां या नुसरत खां? तो नुसरत खां मारा गया था, ध्यान से देख लेना। घेराबंदी के समय क्या हुआ, नुसरत खां मारा गया, ठीक है। और ये सूचना मिली किसको, अलाउद्दीन खिलजी को, और बतावे कि अलाउद्दीन खिलजी स्वयं ही बड़ी सेना लेकर आया। अलाउद्दीन खिलजी के साथ एक इतिहासकार आएगा, इतिहासकार बताते हैं, इतिहासकार आएगा और उस इतिहासकार का नाम है अमीर खुसरो। अब बार तक तो याद रख लियो कि अमीर खुसरो किसके साथ आयो, अमीर खुसरो साथ आयो अलाउद्दीन के खिलजी के साथ। एक डिटेल में थाने आगे बताऊं, अटकोन बताऊं, कदे जब चित्तौड़गढ़ का साका होगा ना उस समय बताऊंगा आगे, ठीक है। अलाउद्दीन ने दुर्ग को घेर लिया, लंबी घेराबंदी चली। अमीर खुसरो ये कहता है कि घेराबंदी के बाद दुर्ग के अंदर ऐसी स्थिति हो गई कि खाने पीने की समस्या आ गई और दुर्ग की हालत ये हो गई कि एक सोने के सिक्के या एक सोने के दाने के बराबर एक अनाज का दाना नहीं मिल रहा था, यह हालत हो गई, ठीक है। इसलिए हमीर को क्या हुआ, दरवाजे खोलने पड़े दुर्ग के। और अलग-अलग देखो कहानी आती है, अलग-अलग ग्रंथों में अलग-अलग कहानी आती है, इसलिए अमीर खुसरो तो ये कहता है कि दुर्ग के दरवाजे खोलने पड़े थे क्योंकि खाने पीने की समस्या आ गई।
अब देखो दूसरी कहानी देख लेते हैं। कुछ ये कहते हैं कि हमीर ने अपने दो व्यक्ति भेजे। कौन कौन है? एक तो रणमल ने भेजो और एक रतिपाल ने भेजो। आके रणथम्भौर दुर्ग में मूर्तियां भी लाई गई है। कौन की? रणमल और रतिपाल की। ये दोनों के एक ने बतावे गद्दारी कर दी कि के साथ है? हमीर देव चौहान के। और एक तरफ से क्या हो गया, मोर्चा कमजोर हो गई, एक तरफ की सेना क्या हो गई, कमजोर हो गई। इन्होंने क्या कर दी, गद्दारी कर दी। और अलाउद्दीन की खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी की क्या हो गई, सेना अंदर घुस गई दुर्ग में, इधर से जहां से इन्होंने मोर्चा कमजोर किया था। ठीक है, अब देखो कई बताते हैं कि कुछ ये कहते हैं कि हमीर परेशान हो गया था और परेशान होकर अपनी पत्नी रंगदेवी, पत्नी का नाम क्या था, रंगदेवी, और बेटी का नाम क्या था, पद्मला। ठीक है, कुछ ये कहते हैं कि हमीरदेव परेशान हो गया था और परेशान होकर अपनी पत्नी रंगदेवी से कहा कि मैं बहुत परेशान हो गया हूँ, अलाउद्दीन खिलजी पर आक्रमण करने जा रहा हूँ मैं। ठीक है, हो सकता है, हो सकता है मैं वापस ना आऊँ और उनको भगा कर ही वापस आऊँ। ठीक है, फिर भी अगर मेरी हार हो जाए तो पीछे से क्या कर लेना, जोहर कर लेना। हार और जीत का पता कैसे लगाना, तुम, तुम दुर्ग के ऊपर चढ़ना और देख लेना कि अगर भगवा झंडे दिखे तो हमारी जीत हो गई, और अगर काले झंडे दिखे तो तुम पीछे से क्या कर लेना, जोहर कर लेना। ठीक है, अब देखो जो हमीरदेव की सेना है ना, वो जोश जोश में, इतने जोश में आ गई और उनको हमीरदेव चौहान ने अलाउद्दीन की सेना को और उसको भगाते भगाते कहाँ ले गया, दिल्ली के नज़दीक ले गया। कहाँ ले गया, दिल्ली के नज़दीक ले गया, भगाते भगाते मारते मारते। और अल्लाह हमीरदेव चौहान की जो सेना थी वो उनके पास कौन से झंडे थे, भगवा झंडे थे। लेकिन वो जोश जोश में जीत में ही उन्होंने क्या किया, हाथ में कौन से झंडे ले लिए, काले झंडे हाथ में ले लिए। ठीक है, काले झंडे हाथ में ले लिए किसने, अ, हमीरदेव चौहान की सेना ने। और वो आप-, वापस आ रही है जोश जोश में, तो वो दुर्ग पर चढ़ी हुई थी और देखा रंगदेवी ने कि काले झंडे दिखाई दे रहे हैं, तो उन्होंने क्या कर लिया, पीछे से जौहर कर लिया। ये बताते हैं कि उन्होंने जल जौहर किया था। ठीक है, पीटते पीटते निकाल दी सेना को। तो हमीरदेव चौहान आएगा वापस। कौन आएगा, हमीरदेव चौहान कहाँ आएगा, दुर्ग में आएगा। तो पीछे से किसने, रंगदेवी और उसकी पुत्री पद्मला ने तो क्या कर लिया, जौहर कर लिया। ठीक है।
रंगदेवी पद्मला ने जलजोर कर लिया। उसके बाद देखो हमीर महाकाव्य के अनुसार क्या कहता है हमीर महाकाव्य। हमीर महाकाव्य कहता है कि हमीर को पता चला तो हमीर ने अपना सिर शिव जी को अर्पित कर दिया था काट कर। ये बात किसको पता चली कि काले झंडे देखकर और रंगदेवी पद्मला क्या कर लिया, जोहर कर लिया। तो ये बात कि जब वो दुर्ग में आया तो उनको पता चली। किसको ये पता चली थी? हमीर देव चौहान को। और हमीर देव चौहान ने हमीर महाकाव्य के अनुसार बता रहा हूँ मैं, ठीक है, तो उसने क्या कर लिया, अ, अपना जो सिर है वो काट कर भगवान शिव को अर्पित कर दिया। ये जो जौहर हुआ ये प्रमाणित तो नहीं है कि ये जल जौहर है, लेकिन सिर्फ इतना ही बताते हैं किताबों में कि ये जौहर है। और ये हुआ कब था साका? ये हुआ था ग्यारह जुलाई, ग्यारह जुलाई तेरह सौ एक। देखो ये जल जौहर की श्रेणी में आता है, ये इतना प्रमाणित नहीं है, किसी किताब में साफ नहीं लिखा है कि ये जल जौहर की श्रेणी में, लेकिन ये इतना ही लिखा होता है कि ग्यारह जुलाई तेरह सौ एक को क्या हुआ था, रणथंभौर का साका हुआ था। हमीर देव ने केसरिया धारण किया था और जौहर किसने किया था, रंगदेवी के नेतृत्व में जौहर हुआ था। यह हो गया राजस्थान का और रणथंभौर का प्रथम साका। क्या हो गया? प्रथम साका। किसका? राजस्थान का और रणथंभौर का। चौहान शाखा खत्म। अलाउद्दीन का अधिकार हो गया किस पर? रणथंभौर दुर्ग पर। किस पर हो गया? रणथंभौर दुर्ग पर। दुर्ग जीतने के बाद मोहम्मद शाह यही है अभी, भाईडो यही है, भाईडो ठीक है। तो अलाउद्दीन ने कहा कि मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा, लेकिन ठीक तो कर दूंगा, लेकिन तू बाद में क्या करेगा? तो ये कहता है कि मैं किसी हमीरदेव चौहान के वंशज को लाके ये रणथंभौर दुर्ग सौंपूंगा। तो अलाउद्दीन ने कहा कि यार कौन सुधरे रे यार, इन मरवा दियो। जब बतावे कि एक हाथी लाया और हाथी इन्हें कुचलार मार दियो। ठीक है, किन्हें? मोहम्मद शाह ने। अमीर खुसरो ने दुर्ग विजय के बाद कहा था कि कुफर का कुफर का गढ़ इस्लाम का घर हो गया। कुफर, कुफर के वे कुफर, कुफर वह धर्म विरोधी। जी हाँ, एक हिंदू है और वो अगर कोई गाय ने काट रही है या गाय को मांस खा रही है तो वो कुफर है। यानी हमीर देव क्या था? हिंदू था, और ये क्या था? अलाउद्दीन मुसलमान था। तो इसलिए क्या, क्या कहा कि कुफर का गढ़ इस्लाम का आज घर हो गया, यानी धर्म विरोधी जो था वो मारा गया। हिंदू का, हिंदू जो था वो धर्म विरोधी था और वो आज मारा गया। ठीक है, और एक डायलॉग औरंगजेब ने भी दिया था कुफर से, कुफर से संबंधित था। ठीक है, वो हम आगे देखेंगे। तो ये हो गया आपका रणथंभौर का चौहान खत्म। आगे हम देखेंगे मेवाड़ का इतिहास, गुहिल वंश या सिसोदिया राजवंश हम पढ़ेंगे। ठीक है, ठीक, तब तक राम राम मानना।